नमस्कार दोस्तों, मैं आपके लिए लेके आई हूँ रसमलाई की रेसिपी को, जिसे हम बिल्कुल सस्ते में और बहुत ही स्वादिष्ट और बढ़िया बिना केसर की यहाँ पे रसमलाई बना के तैयार करेंगे, जो खाने में आपको बहुत ही स्वादिष्ट लगने वाली है और बनाना भी बहुत ही आसान है। तो चलिए जल्दी से बनाना शुरू करते हैं। तो आज की रेसिपी आपको अच्छी लगे तो लाइक ज़रूर करिएगा और कमेंट में भी मुझे बताइएगा कि कैसी लगी आपको इस रसमलाई की रेसिपी। तो इसके लिए मैंने यहाँ पे एक कढ़ाई ले ली है और इसमें हमें डालना है एक गिलास दूध। तो जो भी दूध आपके घर में आता हो वो इस्तेमाल आप कर लीजिए। और मैंने यहाँ पे भर कर एक गिलास दूध ले लिया है और दूध को अब हमें दो मिनट के लिए चलाते हुए इसे पका लेना है। बिल्कुल झटपट से बनने वाली इस रसमलाई को झटपट आप घर पर बना सकते हैं या फिर जब भी कभी आपका मीठा खाने का मन हो तो इस मिठाई को बना सकते हैं। और यहाँ पे मैंने कटोरी ले ली है और इसमें आधे चम्मच मैंने कॉर्नफ्लोर डाल दिया है, अरारोट में जिसे बोलते हैं वो लिया है। अगर ये आपके पास नहीं है तो आप इसमें गेहूं का आटा आधे चम्मच डाल सकते हैं। गेहूं के आटे का कोई टेस्ट नहीं आएगा, सुपर टेस्टी रसमलाई बन के तैयार होगी। तो इस बात से आप बिल्कुल बेफिक्र रहें। और दूध भी यहाँ पे थोड़ा सा गाढ़ा हो गया है, आप देखें इस तरह से मैंने पका लिया है इसे धीमी आंच में और ये गाढ़ा हो गया है। और इसमें अब हम इस कॉर्नफ्लोर को डाल देंगे। आप यहाँ पर कॉर्नफ्लोर की जगह गेहूं का आटा इस्तेमाल कर सकते हैं। और इससे अब इस दूध में गाढ़ापन आ जाएगा। जैसे जैसे हम कॉर्नफ्लोर इसमें डाल देंगे एक गाढ़ी रबड़ी बनके तैयार हो जाएगी। और इसे हम इसी तरह से दो मिनट के लिए चलाना है। दो मिनट बाद ये काफ़ी थिक हो जाएगी और इसमें बबल से पड़ने लगेंगे तो ये पक्के तैयार है। अब हम इसमें चीनी ऐड कर देंगे। मैंने यहाँ पे आधी कटोरी चीनी ली है, ये लगभग चार से पाँच चम्मच है। या चीनी अपने टेस्ट के हिसाब से आप थोड़ा सा कम ज़्यादा डाल सकते हैं। साथ में हम इसमें इलायची का पाउडर भी डाल देंगे, इससे भी इसमें बहुत ही अच्छा फ्लेवर आएगा। और यहाँ पे मैंने कलर के लिए हल्दी ली है। कलर लोगों को जल्दी मिलता नहीं है, हल्दी का कोई टेस्ट वेस्ट नहीं आता है। अगर आप इसे डालेंगे तो मिठाई में ऐसा नहीं है कि हल्दी का या सब्जी का टेस्ट आए, तो इस बात से भी आप बिल्कुल बेफिक्र रहें। ये स्वादिष्ट के लगेगी, आपको कलर का कोई टेस्ट नहीं आएगा, पर इससे एक प्यारा सा हल्का पीलापन सा रसमलाई में कलर आएगा। और ये पक्के अब तैयार हो गई है, आप देखें ये गाढ़ा हो गया है। अब ये ठंडे में और भी ज़्यादा गाढ़ा हो जाएगा। तो अब हम गैस को बंद कर देंगे और इस रबड़ी को ठंडा होने देंगे।
और ठंडी होने के बाद ही हम इसे इस्तेमाल करेंगे। तो साइड रख देते हैं हम इसे। इसमें आप चाहें तो थोड़ी सी ड्राई फ्रूट डाल सकते हैं गैस बंद करने के बाद। अब मैंने यहाँ पे एक चम्मच ये जो दूध के ऊपर मलाई पड़ जाती है वो ली है। अगर आपके पास है तो आप ज़रूर लें, और नहीं तो जो रबड़ी वाला दूध हमने बना के तैयार किया है उसे आप एक चम्मच ले सकते हैं। और इसमें अब हम डाल देंगे ये ड्राई फ्रूट थोड़े से कटे हुए। ड्राई फ्रूट से जो हम रसमलाई खाएंगे और बीच में स्टफिंग का टेस्ट आएगा मावा के जैसे, वो बहुत ही स्वादिष्ट लगेगा। ब्रेड ली है मैंने यहाँ पे चार से पाँच, और इन्हें मैं गोल गोल इस तरह से कुकीज कटर की सहायता से काट लूँगी। अगर आपके पास कोई गिलास कटोरी है तो आप उससे काट लीजिए, बहुत ही इजी तरीके से कट जाता है। और इसी तरह से हम बाकी के ब्रेड भी काट कर तैयार कर लेंगे। बहुत ही जल्दी ये कट जाएंगे। और अब हमारे ब्रेड कट चुके हैं और जो स्टफिंग हमने बनाई है वो भी रखी हुई है। और बीच-बीच में हमें स्टफिंग को लगा देना है। जो रसमलाई में बीच में जो मावा का टेस्ट और खोवे का आएगा बहुत ही बढ़िया आएगा। आप इसे ज़रूर लगाएं और इसी से इसको चिपका देंगे, इस तरह से कवर कर देंगे। इस तरह से हाथों से घुमाते हुए चारों तरफ ही ये अच्छे से इस तरह से चिपक सा जाएगा। इसी तरह से हमें बाकी की रसमलाई भी बना के तैयार कर लेना है। और इसी तरह से थोड़ा-थोड़ा हम इसके ऊपर लगाते जाएंगे और इसे चिपकाते जाएंगे। आप इसको ट्राई करिएगा, आपको ज़रूर पसंद आएगी। मेरे यहाँ ये बड़ों छोटों सभी को बहुत ही पसंद आई है रसमलाई। लगता ही नहीं कि हमने इसे ब्रेड से बनाया है। स्वादिष्ट रसमलाई यहाँ पे बनके तैयार होती है। और जिस भी कटोरी प्लेट में आपको रसमलाई को बनाना हो इस तरह से आप सेट कर दीजिए। और ऊपर से जो रबड़ी हमने बनाई है अब हम उसे डाल देते हैं और अच्छे से इसे कवर कर देंगे रबड़ी डालकर। उम्मीद है कि आज की रेसिपी आपको ज़रूर पसंद आने वाली है। झटपट से बिना ज़्यादा सामान के इस रसमलाई को आप घर पर बना के खा सकते हैं। आप चाहें तो इसे थोड़ी देर के लिए फ्रिज में रख के ठंडी ठंडी भी खा सकते हैं, जैसी आपको पसंद हो आप वैसे कर सकते हैं। रसमलाई हमारी बनके तैयार हो गई है। इसके ऊपर मैं थोड़ा सा केसर और डाल देती हूँ, जिससे देखने में काफ़ी खूबसूरत लगेगी और केसर का फ्लेवर भी अच्छा ही आता है।
और रसमलाई हमारी बनके तैयार हो गई है। आज की रेसिपी आपको अच्छी लगेगी उम्मीद करती हूँ। रेसिपी अच्छी लगे तो रेसिपी को लाइक करिएगा और मिलेंगे हम इसी तरह की नई नई रेसिपी के साथ।